तो इस समय विशेश सत्र के दौरान दोनों सत्रों में कारेवाही चल रही है एक ओर लोग सभा में अधीर रेंजन चौदरी बोल रहे हैं तो दूसरी ओर राज्य सभा में मल्लेकार जुन खरगे बोल रहे हैं आपको सुना देते हैं अनदिंग सेलिब्रेशन अपुरालिजम सभूराइड राजिशन अपुराइड तर दिफरेंसेट अन दिफरेंसेट इन दॉसेटन एंबडी एनग्ड इसेन पूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर्णूर् ये बरजित केते हैं हमारे ही तो ये आप देख रहे हैं अधीर रंजन चौधरी अभी लोकसभा में बोल रहे हैं और हमारे साथ दोनों समवादाता नीरज पांडे और अंकित गुपता आपको देख रहे हैं टीवी स्क्रीन पर नीरज अभी जो हम भाशन प्रधान मंत्री का दर्शकों को सुना रहे थे और अभी जो विपक्ष के नेता बोल रहे हैं इससे साफ पता चलता है कि विशेश सत्र के दोरान पक्ष और विपक्ष दोनों की तैयारियां खूब मजबूत हैं सब अपने पॉइंटर्स बना के लाए हैं सब अपने सरकारों के बारे में गिन राज्नी पे-पनी बात पहुंचाता है तो राज्नीयतिक मैं निशिद्रूपमे रायर अवड में होगी कंश से कम अपने लिए कर तहकी दो अपने लिए अच्छी भावना लाई प्रधार मंत्री नरेंदर मोदी ने अपना भाशन शुरू किया तो उन्होंने अम्रित काल पर चर्चा की सभीधान सभा से लेकर आज तक के कारकाल को याद किया जितने महत्पूर्ण ने वक्त इजाज़त नहीं दे रहा अभी लोचेंगे आपके पास संकित आप भी हमारे स में साथ बने रही एग वर हां के पत्रकारता कोई दोर में शायद पहले नहीं थी इस दोर इसे निकलने के लिए सिर्फ सच दिखाने की जुरूब है वो सच जो आपके हित को आगे रखे इसलिए अब रात नौ बजे प्राइम टाइम नहीं होगा ये आपका टाइम है जगविंदर पट्याल के साथ देखिये पब्लिक इंट्रेस्ट सुमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ एबीपी नियूज पाइब एबीपी नियूज आपको रखे आगे एबीपी नियूज आपको रखे आगे एक जय दो इप बजे हो सहता पंदू है